Hello friends, welcome back to my channel. ये देखिए, ये मेरा वही वाला gudhal ka paudha है जिसको हमने अभी थोड़े ही दिन पहले रिपोर्ट किया था। इसके अंदर बास्केट लगी हुई आई थी और बास्केट वाले gudhal को किस तरह रिपोर्ट करते हैं उसका वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था। और ये देखिए, हमारी जो रिपोर्टिंग है वो बिल्कुल सक्सेसफुल हुई है और हमारे प्लांट को किसी भी तरह का रिपोर्टिंग शॉक नहीं लगा है। gudhal के फूल सभी को बहुत पसंद होते हैं और अधिकतर हमारे सभी घरों में gudhal ka plant लगाते हैं। पर बहुत बार इस प्लांट के साथ प्रॉब्लम ये आती है कि या तो gudhal के पौधे में फूल ही नहीं आ रहे हैं और या फिर कलियां बनती है लेकिन कलियां फूल नहीं बन पाती है, उससे पहले ही पीली होकर गिर जाती है। प्लांट की पत्तियां भी पीली होने लग जाती है। अच्छी तरह देखभाल करने और सही fertilizer देने के बाद भी और सनलाइट और वाटरिंग का ध्यान रखने के बाद भी अगर आपके gudhal के पौधे में कलियां नहीं बन रही है, फूल नहीं आ रहे हैं, तो सबसे पहले तो चेक कीजिए कि कहीं आपके प्लांट पर मिलीबग तो नहीं है। मिलीबग एक तरह के सफ़ेद कीड़े होते हैं चिपचिपे से, जो अक्सर gudhal के प्लांट पर ही ज़्यादा अटैक करते हैं और ये आपके प्लांट की ग्रोथ को रोक देते हैं, जिससे कलियां भी नहीं बनती हैं और अगर कलियां बनती भी है तो वो फूल बनने से पहले ही पीली होकर गिर जाती है। अगर आपके प्लांट पर थोड़ा बहुत मिलीबग का अटैक है तो आप पानी के अंदर शैम्पू घोलकर उस पानी से अपने प्लांट को अच्छी तरह से नहला दीजिए या स्प्रे कर दीजिए, उससे थोड़े बहुत मिलीबग तो हट जाएंगे। अगर मिलीबग ज़्यादा है तो आप किसी भी अच्छे इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं। और अगर मिलीबग नहीं है फिर भी आपके पौधे पर फूल नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब हो सकता है कि आपके जो प्लांट की मिट्टी है वो अल्कलाइन हो गई है और gudhal को एसिडिक सॉइल पसंद है। तो आप किस तरह से अपने प्लांट की मिट्टी को एसिडिक बना सकते हैं, तो इसके लिए आज हम अपने प्लांट को एक एनर्जी ड्रिंक पिलाएंगे। इस एनर्जी ड्रिंक का नाम है कॉफ़ी। आपके gudhal के प्लांट को कॉफ़ी बहुत पसंद है, तो इसका यूज़ किस तरह करना है वो भी देख लेते हैं। तो आप इसके लिए पानी ले लीजिए। अगर आप हाफ लीटर पानी ले रहे हैं तो उसके अंदर हाफ टी स्पून कॉफ़ी लेकर और अच्छी तरह से घोल लीजिए। कॉफ़ी के अंदर नाइट्रोजन, मैग्नीशियम, पोटेशियम की प्रॉपर्टीज़ रहती है जो कि हमारी मिट्टी को एसिडिक बनाती है और फूल लाने में हेल्प करती है। तो इस तरह अच्छी तरह पानी में घोलने के बाद इस पानी से आप अपने प्लांट पर स्प्रे भी कर सकते हैं और मिट्टी में भी दे सकते हैं। स्प्रे करने के लिए आप इस पानी को किसी भी स्प्रे बॉटल में डालकर और अपने प्लांट के ऊपर इसका स्प्रे कर दीजिए और फिर बचे हुए पानी को आपके पास gudhal के जितने भी प्लांट है उन सब में थोड़ा-थोड़ा सा ये कॉफ़ी वाला fertilizer दे दीजिए। इस fertilizer का यूज़ करने से आपके प्लांट की मिट्टी एसिडिक बनेगी और आपके प्लांट पर ढेर सारे फूल भी आएंगे। तो कैसी लगी आज की वीडियो आपको? आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।